UTTAR PRADESH विधानसभा के चुनाव अब अपने अंतिम चरण की ओर बढ़ रहे हैं। हम बनारस में मौजूद हैं और हमारे साथ समाजवादी पार्टी के दिग्गज नेता, राज्यसभा के सांसद प्रोफेसर Ram Gopal Yadav ji मौजूद हैं। प्रोफेसर साहब, आज मतदान भी हो रहा है छठे चरण का, और पांच चरण में क्या स्थितियां बन रही हैं?
पांच चरण में ही मैं बहुमत के पास ही पहुंच गया हूँ, कोई दिक्कत नहीं। आज भी जहां से सूचनाएं मिल रही हैं और आधिकारिक सूचनाएं मिल रही हैं, हमारे कार्यकर्ताओं की नहीं, ड्यूटी पर लगे हुए लोगों की, जिनका कहना है कि बस्ती में, महाराजगंज में और कई जगह सूचना आई, भाटपार रानी से सूचना आ रही है, आशुतोष उपाध्याय की और लोगों की, बहुत ज़बरदस्त वोट पड़ रहा है, बहुत ज़बरदस्त, अनएक्सपेक्ट, ऐसा कभी पड़ा ही नहीं आज तक।
अच्छा, आज एक बड़ी रैली पूर्वांचल में आप लोग करने जा रहे हैं, ममता बनर्जी भी हैं, तो क्या इस रैली का महत्व है?
इस रैली का महत्व तो पूर्वांचल ही नहीं बल्कि पूरे देश के लिए भी है कि अखिलेश के साथ विपक्ष के बड़े-बड़े नेता भी हैं और जनता से चुनाव के वक्त, युद्ध के दौरान आप जानते हैं, युद्ध की स्थिति हो, उसमें जब कोई बड़ा सहयोग भी साथ आ जाता है तो सैनिक होते हैं, उनको बहुत बल मिलता है और ज़्यादा उत्साहित होकर लड़ते हैं। तो ये छठवें और सातवें चरण में जो मतदान हो रहा है उसको एक्सीलरेट करने का काम समाजवादी पार्टी के पक्ष में, गठबंधन के पक्ष में ये रैली करेगी।
ये तो मोदी का इलाका है, बनारस, गोरखपुर, ये सब इलाके मोदी और योगी के हैं, यहाँ सपा थोड़ी कमजोर रहती है।
ऐसा है कि ये सही है, मोदी जी का इलाका है, लेकिन योगी का इलाका इसलिए कहना उचित नहीं है कोई भी, क्योंकि योगी के खिलाफ और अखिलेश के पक्ष में ही लोग वोट कर रहे हैं।
तो गोरखपुर में लेकिन आपकी पार्टी पिछले दो चुनाव जीती नहीं।
गोरखपुर जिले में तो जीतेंगे सब, और गोरखपुर में भी बाबा को आज नानी याद आ जाएगी, इस तरह का वोट पड़ रहा है, पता करिए अपने सूत्रों से।
अच्छा, एक बहुत बड़ी बात ये हो रही कि जब से ममता बनर्जी आई हैं कल से लगातार उनका विरोध हो रहा है, लगातार उनके काफिले रोके जा रहे हैं, काले झंडे।
ऐसा, ऐसा है, बीजेपी वाले बुरी तरह पिटे वहां। आप जानते हैं जिस तरह से UTTAR PRADESH में लगे हुए हैं ये लोग, वैसे ही ममता जी के खिलाफ लगे थे, वही भाषा ममता जी के खिलाफ बोल रहे थे जो अब अखिलेश के खिलाफ बोल रहे हैं। तो इन लोगों को अंदर से इतनी नाराजगी है ममता जी से कि वो जहां जाएंगे जाएंगे ये लोग दिखाएंगे, और ये नहीं जानते कि ऐसा करने से हमें रोजाना कुछ वोटों का लाभ हो रहा है।
तो ये मतलब विरोध फायदेमंद हो, हो रहा है। स्वामी प्रसाद मौर्य भी अटैक हो गया उधर।
स्वामी प्रसाद मौर्य तो अब चालीस हजार वोट से जीत रहे मिनिमम।
और न केवल स्वामी प्रसाद मौर्य बल्कि कुशीनगर में और उसके आसपास एक सीट भी समाजवादी पार्टी का गठबंधन नहीं हारने जा रहा है।
तो क्या आप मानते हो कि ये इस तरह से नेताओं का विरोध करके सरकारी मशीनरी का ये बीजेपी दुरुपयोग कर रही है?
सरकारी मशीनरी अब कोई दुरुपयोग नहीं करेगी। सरकारी मशीनरी मशीनरी जान चुकी है कि समाजवादी पार्टी और गठबंधन सत्ता में आ चुका है, इसलिए कोई विरोध नहीं होगा, कोई गड़बड़ी नहीं होगी।
अच्छा, कल एक डीएम ने अपना बोर्ड वोर्ड रंग वंग बदलवा दिया यूपी में।
अब सभी बदलवाएंगे, ऐसा करना नहीं चाहिए। अधिकारी, अधिकारी हमेशा न्यूट्रल रहना चाहिए। हमेशा आप देखते हैं, चाहे रोड पे बोर्ड लगा हो, पुराने ज़माने से मैं देखता हूँ, हमेशा हरे रंग में ही बोर्ड लगे होते थे सब, कभी नहीं जैसे हम समाजवादी पार्टी के यहाँ सरकार आ जाए तो समाजवादी पार्टी के रंग में रंगने लगे। ये जो करते हैं अधिकारी, चाहे किसी भी दल के लिए करने लगे, ये उचित नहीं होता। उन्हें न्यूट्रल रहना ही चाहिए हमेशा, अंदर से कुछ भी उनकी भावना हो, लेकिन सार्वजनिक रूप से ये तो भोलापन है कि साहब आप भगवा कलर के सब बोर्ड लगा लिए।
काशी में लोग आते हैं तो बीजेपी वाले नारा देते हैं कि बम बम बोल रहा है काशी, बीजेपी जीत रही है।
जिस दिन दस तारीख को बोर्ड खोलेंगे तो उनके होश उड़ जाएंगे। जहां बम बम जहां बैठे हुए हैं बाबा विश्वनाथ, वो ही हरा रहे हैं बीजेपी को, वो ही हरा रहे हैं। You will see this Banaras दक्षिण की समाजवादी पार्टी का उम्मीदवार जीत रहा है।
प्रोफेसर साहब, हमसे बात करने के लिए धन्यवाद। तो UTTAR PRADESH में समाजवादी पार्टी के दिग्गज नेता आश्वस्त हैं कि उनकी सरकार बन रही है, माहौल उनके पक्ष में है। काशी से लेकर गोरखपुर तक समाजवादी साइकिल तेजी से चल रही है। कैमरामैन शिवम के साथ VIRENDRA SINGH, Bharat Samachar, गोरखपुर।